हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आप सबका हमारे चैनल Dabbler Cinema में स्वागत है। कृपया वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। आइए जानते हैं आज के वीडियो के बारे में। शाहरुख ने काली टी शर्ट और मैचिंग डेनिम के साथ लाल जैकेट और काला चश्मा पहना था। Dubai में Dunki के प्रमोशन के दौरान शाहरुख काफी कूल अंदाज में नजर आए। इस कार्यक्रम में अभिनेता के अलावा फिल्म के निर्देशक Rajkumar Hirani और लेखक Abhijat Joshi भी मौजूद थे। फिल्म की बात करें तो फिल्म में शाहरुख के अलावा तापसी पन्नू, बोमन ईरानी और विक्की कौशल भी मुख्य भूमिका में हैं। सुपरस्टार Shah Rukh Khan इन दिनों अपनी आगामी कॉमेडी ड्रामा फिल्म Dunki के प्रमोशन में बिजी हैं। मंगलवार को फिल्म का आधिकारिक ट्रेलर दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा में चलाया गया। इसके बाद फिल्म प्रमोशन के हिस्से के रूप में एक विशेष ड्रोन शो आयोजित किया गया। शाहरुख की मौजूदगी में इस पल को देखने के लिए प्रशंसक बड़ी संख्या में इकट्ठा हुए। शो के दौरान कई ड्रोनों ने आसमान में रोशनी बिखेरा। अभिनेता के सिग्नेचर ओपन आर्म पोज के पैटर्न ड्रोन द्वारा आकाश में बनाए गए थे। Dunki के टाइटल और Shah Rukh Khan का नाम भी ड्रोनों के जरिए दिखाया गया। इस कार्यक्रम की कई तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गए। फिल्म Dunki की बात करें तो फिल्म में शाहरुख के अलावा तापसी पन्नू, बोमन ईरानी और विक्की कौशल भी मुख्य भूमिका में हैं। Abhijat Joshi, Rajkumar Hirani और कनिका ढिल्लन द्वारा लिखित Dunki चार दोस्तों के विदेशी तटों तक पहुंचने की उनकी खोज की एक दिल छू लेने वाली कहानी है। यह उनके सपनों को साकार करने के लिए शुरू की जाने वाली कठिन लेकिन जीवन बदल देने वाली यात्रा का चित्रण करती है। आपको ये जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट करके हमें बताएं और अपना सुझाव भी दें ताकि हम आपके सुझाव पर काम कर सकें। और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।